दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान नई भर्ती 2023। तो दोस्तों सत्रह हज़ार से ज़्यादा पदों पर ये जो भर्तियां हैं निकलने वाली हैं आगामी कुछ महीनों के अंदर। तो 2023 की ये सत्रह हज़ार से ज़्यादा पदों पर भर्तियां, पूरा विश्लेषण बताने वाले हैं कि इस विभाग में कितने भर्ती पद संभवतः हो सकते हैं। तो दोस्तों सात विभाग होंगे और उन सात विभागों में सत्रह हज़ार से ज़्यादा भर्ती पद होंगे। अगर मेरे विश्लेषण की हम बात करें तो तकरीबन पच्चीस हज़ार से ज़्यादा पद इनमें आ सकते हैं। तो दोस्तों आइए बताते हैं राजस्थान सीईटी यानी कि जो सीईटी परीक्षा है तीन चरणों में आयोजित होगी, चार, पाँच और ग्यारह फरवरी को। और इस सीईटी परीक्षा के बाद ये जो भर्तियाँ हैं बीस हज़ार प्लस, हालांकि जो प्रमाण मैं आपको बताने वाला हूँ, जो सूचना है उसके अकॉर्डिंग सत्रह हज़ार भर्ती पद हैं, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी यहाँ पर ये जो पद हैं तकरीबन पच्चीस हज़ार से प्लस ही होने वाले हैं। तो पूरी विश्लेषण आपको बताते हैं। आइए दोस्तों हम बात करने वाले हैं राजस्थान सीईटी परीक्षा की। CET secondary senior secondary level परीक्षा के एडमिट कार्ड जारी हो चुकी हैं। जो सीईटी है राजस्थान सीईटी परीक्षा ट्वेल्थ बेस की, उसके एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। सात विभागों में सत्रह हज़ार पदों के लिए चार, पाँच और ग्यारह फरवरी को ये परीक्षा होगी। दैनिक भास्कर की जानकारी है दोस्तों, तीन दिन छः पारियों में होगी परीक्षा। ये परीक्षा का आयोजन किया जाएगा कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से। अगर आपने अभी तक प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं किया तो दोस्तों प्रवेश पत्र आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं एस एस के माध्यम से। इसके अलावा आपके व्हाट्सएप नंबर पर भी मैसेज आया होगा प्रवेश पत्र को लेकर के, उस लिंक पर जाकर के भी आप लोग अपना एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं। तो दोस्तों पूरी डिटेल्स बताते हैं आप लोगों को सीईटी स्तर की परीक्षा के लिए। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने गृह जल संसाधन समेत सात विभागों में सत्रह हज़ार पदों के लिए आयोजित C C T senior secondary level परीक्षा के एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। तो आप एडमिट कार्ड तो डाउनलोड कर सकते हैं। चार, पाँच और छः ग्यारह फरवरी को छः पारियों में ये परीक्षा होने वाली है, छः शिफ्ट होने वाली है। सुबह की जो पारी है नौ से बारह और शाम की जो पारी है ढाई से लेके छः बजे तक यहाँ पर रहने वाली है। और कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट ये रहने वाला है। इसमें दोस्तों जो भर्तियाँ हैं, वनपाल, ठीक है, छात्रावास अधीक्षक, लिपिक ग्रेड सेकंड, कनिष्ठ सहायक, जमादार ग्रेड सेकंड और कांस्टेबल, ठीक है ना। अगर इन भर्ती परीक्षाओं में अगर आपने आवेदन किया है, परीक्षा में आप लोग बैठेंगे, एक स्कोर कार्ड आप लोग को जारी किया जाएगा, उसके बाद ही आप इन संबंधित भर्तियों के जो फॉर्म हैं वो भर सकेंगे। यानी कि सीटी में अगर आप लोग नहीं बैठ रहे हैं, सीटी परीक्षा ट्वेल्थ स्तर की नहीं दे रहे हैं, तो आपको Rajasthan_police का फॉर्म नहीं भरने दिया जाएगा, आपको छात्रावास अधीक्षक ग्रेड टू का फॉर्म नहीं भरने दिया जाएगा। तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों को इस सीटी का पास करना ही होगा। अब सीटी में दोस्तों क्या है कि सीटी में सीईटी परीक्षा देने के बाद सबका स्कोर कार्ड आएगा, ठीक है ना। इसकी कोई न्यूनतम प्रतिशत तय नहीं है कि भाई सीईटी में चालीस लाने हैं, पचास लाने हैं। सीईटी स्कोर कार्ड की जो वैलिडिटी है एक साल के लिए रहने वाली है, ठीक है ना, एक साल इसकी वैलिडिटी रहेगी। इस परीक्षा में बैठने के लिए कोई तरह की सीमा नहीं है, जितनी बार आप लोग एग्जाम दे सकते हैं। आरक्षण वगैरह सारा इसमें होगा, पात्रता परीक्षा है। अब दोस्तों आपको बताते हैं, ये देखिए जो सत्रह हज़ार से अधिक पद हैं वो कहाँ से कैसे क्या होंगे। देखिए सबसे पहले राजस्थान वन अधीनस्थ सेवा वनपाल, तो वनपाल की भर्ती 2023 में आएगी तो उसके पद यहाँ पर ऐड होंगे, ठीक है। दूसरा यहाँ पर अल्पसंख्यक मामलात विभाग में छात्रावास अधीक्षक चाहिए होंगे, इसमें भर्ती पद होंगे। राजस्थान सचिवालय लिपिक ग्रेड सेकंड और राजस्थान अधीनस्थ कार्यालय लिपिक वर्ग सेवा यानी कि कनिष्ठ सहायक और आरपीएससी एलडीसी, ये तीन जो हैं, तीन, चार और पाँच, इनमें ही करीब तेरह चौदह हज़ार पद हो सकते हैं, ठीक है साथियों। इन तीनों में ही यानी कि एलडीसी की हम बात करें तो इनमें ही तेरह चौदह हज़ार पद हो सकते हैं सीईटी की परीक्षा के बाद। इसके अलावा दोस्तों अगली हम बात करें जमादार वगैरह के तो खैर कम ही होंगे, लेकिन Rajasthan Police कांस्टेबल तो अड़तालीस सौ के आसपास, पाँच हज़ार के आसपास इसमें भी पद आएंगे, ठीक है। तो पच्चीस हज़ार के आसपास इनके भर्ती पद हो सकते हैं अगर गवर्नमेंट चाहे तो, लेकिन फिर भी आप बीस हज़ार मान के चलिए, तेरह चौदह हज़ार आप लोग एलडीसी के, पाँच हज़ार के आसपास आप लोग हैं Rajasthan_police के, तो बीस हज़ार तो पदों में कोई कमी नहीं होगी सीईटी परीक्षा के बाद जो भर्तियां निकलेगी उनमें। तो ये जानकारी थी आप सभी के लिए। सीईटी परीक्षा के लिए आप सबको शुभकामनाएं। ये सात डिपार्टमेंट्स होंगे, इन सात डिपार्टमेंट्स में मिला करके बीस से पच्चीस हज़ार पद हैं जिन पर ये भर्ती निकलेगी। सीईटी आप लोग दीजिए, सीईटी में अच्छा स्कोर कीजिए। उसके बाद सीईटी के बाद ये जो संबंधित राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड है इन भर्तियों के फॉर्म निकालेगा। फिर आप लोगों को सीईटी में जो अंक आएंगे, मार्क्स आएंगे, उनके जो जितनी भी वैकेंसी होंगी उनके पंद्रह गुना तक अभ्यर्थियों से ही फॉर्म भराए जाएंगे। तो ये सीईटी का है। सीईटी परीक्षा चार, पाँच और ग्यारह फरवरी को बारहवीं स्तर की होनी है। जो ग्रेजुएशन की थी वो हो चुकी है जनवरी के महीने में, उसके आंसर की भी आ चुकी है, संभवतः फरवरी में उसका रिजल्ट भी आ जाए सीईटी ग्रेजुएशन लेवल का। तो अब ये जो भर्तियां दोस्तों सही ट्रैक पर आने वाली हैं और भर्तियां सभी डिपार्टमेंट्स में निकलने वाली हैं। तो आप लोग अपनी तैयारी को ध्यान दीजिए, अपनी तैयारी करते रहे। धन्यवाद आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए। हम इस वीडियो में बात कर रहे थे राजस्थान सीईटी बारहवीं स्तर के बाद निकलने वाली भर्तियां और उनके संभावित पदों के बारे में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।